So hi and welcome to this another episode with me Arshi, और इस video में हम बात करने वाले हैं अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, that is colleges to target under 80 %ile in CMAT, right? वैसे तो मैं आपको बता दूं, video को स्टार्ट करने से पहले मेरी टीम ने 70 टू 80 बनाया था, then उसके बाद 60 टू 70 बनाया था, then 50 to 60 बनाया था, बट सारे कॉलेजेस देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि you know, uh, कोई सेंस नहीं है, क्योंकि जितनी भी कॉलेजेस हैं वो हर परसेंटाइल पे स्टूडेंट को कहीं ना कहीं एक्सेप्ट करते हैं, and that is the reason मैंने इस video को मेरा वर्जन कर दिया है। कई सारे कॉलेजेस ऐसे जो मुझे लगता है कि आपको नहीं भी देखने चाहिए, पर I will give you a brief that under 80 %ile, क्योंकि मैं 80 टू 90 एक ऑलरेडी आपको आइडिया दे चुकी हूँ, 90 टू 100 ऑलरेडी video बना चुकी हूँ, और इस video में हम बात करेंगे colleges to target under 80 %ile in CMAT। तो पूरा video जरूर देखना, बहुत हेल्प करेगा आपको अगर आप CMAT देने वाले हैं, राइट। एंड, uh, मैं फिर कह रही हूँ कि, uh, होता क्या है कि you know आपने बहुत सारी जगह ये सुना होगा कि अगर आपका कैट में बहुत अच्छा परसेंटाइल है, आप आईआईएम जाते हो तो ही आपका करियर बनता है, ऐसे वैसे कॉलेजेस में करने का कोई सेंस नहीं है। तो देखो सिंपल सी चीज़ है ना, हर इंसान के लिए पॉसिबल नहीं है ना कि वो आईआईटी बॉम्बे में admission ले ले, राइट, या फिर आईआईएम अहमदाबाद चले जाए। तो ये एनालाइज करना कि मेरी profile के हिसाब से कौन सा सही है, because opportunities, हाँ उनका पैकेज 25 लाख से स्टार्ट होगा, आपका हो सकता है 7 लाख से स्टार्ट हो, बट डजेंट मीन्स कि आप अपने करियर में एक्सेल नहीं कर सकते, ग्रो नहीं कर सकते। तो इंडिविजुअलिटी और इंडिविजुअलिटी के हिसाब से सही डिसीजन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ये सारी, अ, you know वार्तालाप के बाद मुझे क्या लगता है कि हमें ये video स्टार्ट करना चाहिए। So let's get started. So I hope you guys are doing good because I am doing absolutely superb, and what I'm talking about is colleges to target under 80 %ile in CMAT. So I mean, I think a lot of you are preparing for CMAT and it's quite near, काफी पास से है, right? And CMAT के साथ क्या होता है कि एक तो इंडिया लेवल के काफी सारे अच्छे कॉलेजेस तो एक्सेप्ट करते हैं, बट स्टेट वाइज भी कई सारे कॉलेजेस हैं जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं जो CMAT के थ्रू इनरोल करते हैं, and that is the reason कई सारे बच्चे CMAT देते हैं। तो ये मेरी टीम ने कंटेंट बनाया था एंड इसको मैं ये नहीं कहूँगी ये सही है गलत है, मैं आपको बताऊंगी क्या सही है क्या नहीं है। जैसे उन्होंने जयपुर या नोएडा डाला है, अगर आपने मेरा 80 टू 90 %ile वाला डे-, अ, देखा है तो वहां पे मैंने जयपुर या लखनऊ मेंशन किया था। तो जयपुर या लखनऊ की आप बात करो या नोएडा की बात करो, राइट, उनका as such percentile wise requirement नहीं है। Try and understand, even Jaipur और इंदौर, बट इस साल उन्होंने मिनिमम 50 रख रखा है। Let's say अगर आपका profile ओवरऑल अच्छा है और आपका 50 %ile है, then you will be able to make it.
और College जो है I mean I think curriculum wise, पढ़ाई वाइज काफ़ी अच्छा भी है, right, and I have seen this right कई सालों में। बट अगेन डिपेंड करता है क्या स्पेशलाइजेशन के लिए आप जा रहे हो, तो दैट इज जयपुर या नोएडा। अंडर 80 %ile में आई थिंक आप इसको रख सकते हो। और इवन अगर आपका 80 से ज़्यादा है, 85 भी है और आप सोच रहे हो कि मुझे मुझे लगता है उसमें भी बुराई नहीं, आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी और आप उसको कंसिडर कर सकते हो। यहाँ पे थोड़ा सा profile to profile, specialization to specialization, need to need vary करेगा, बट कि इन जनरल हम बात कर रहे हैं। हम यहाँ पे आईएमटी नागपुर रख रखा है 80 अंडर 80 %ile, but IMT 80 %ile पे तो नहीं लेता है for IMT, right? You need to have again in any case 85 percentile. तो ये यहाँ पे मेंशन है, बट ये नहीं एक्सेप्ट करता है इनको जैसा उन्होंने मेंशन कर रखा है। और uh, मैं CMAT के थ्रू वीडियोस बनाऊंगी तो there we will discuss, but in CMAT they ask for 85 90 percentile. Then उन्होंने के I I T डाल रखा है, मुझे नहीं लगता ये बहुत ज़्यादा नोन ऑप्शन है। के आई I T जो है वो इंजीनियरिंग के लिए काफ़ी डोमिनेंट है, with 10-20 percentile also you can get into the college, and ये उतना अच्छा नहीं है। Then आप आईटीएम देख सकते हैं। आईटीएम आपने देखा था, मैंने 80 टू 90 में एक नीचे में लिख लिख रखा था कि आप टारगेट कर सकते हो, क्योंकि कई बच्चा देखता है। बट आईटीएम के साथ क्या है कि अगर आपका कम परसेंटाइल भी है, लेट्स आपका 60 भी है, CMAT में 70 %ile भी है, तो भी आप कहीं ना कहीं आईटीएम को देख सकते हैं। अब मैं आपको इन जनरल एक चीज बताती हूँ कि आप सोच रहे होंगे कि you know ITM अच्छा है या फिर जो आपने जयपुरिया बताया वो अच्छा है या नहीं अच्छा है। यहाँ पे uh, मैं एग्जांपल देती हूँ, एक स्टूडेंट है, if I am not wrong his name is might be Prakhar, right? वो आईटीएम में last year he was counselled by our team, right, and he is currently studying at business analytics. तो जब उसने admission के टाइम पे मुझे Call किया होगा तो मैंने बोला था कि इनटेक ज़्यादा है, और उसका कहना है कि बिजनेस एनालिटिक्स के लिए you know 33 students ही कहीं ना कहीं है, तो बिजनेस एनालिटिक्स तो काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पे होता क्या है ना कि हर स्टूडेंट की, जैसे कई साल बच्चा you know आप कितना ही बोलो कि you know IBS Hyderabad में आरओआई नहीं है, राइट, आप 20 लाख लगा रहे हो, 7-8 लाख का एवरेज पैकेज है, इतना इंटेक है, बट बच्चा जाता है because of the brand value. तो यहाँ पे हर बच्चे की नीड अलग अलग है और उसके बेसिस पे कॉलेजेस वेरी करते हैं। रेट से आप you know budget आपका अच्छा है बट आपकी कम्युनिकेशन अच्छी नहीं है, या फिर you know आपको ब्रांड वैल्यू वाइज कॉलेजेस चाहिए, तो यहाँ पे इंडिविजुअल कॉलेजेस जो हैं वो वेरी करते हैं। बाकी इन जनरल मैं आपको बता रही हूँ, and at any point of time if you think like कि आपको मेरी हेल्प चाहिए तो नीचे एक profile एनालिसिस form दिया है, जहां पर सिर्फ और सिर्फ ये नहीं कि आप profile के हिसाब से कॉलेजेस, इवन आप कॉलेजेस की रियलिटी भी जान सकते हैं by connecting to the students, तो that is there. तो ITM Navi Mumbai, but there is no bifurcation when it comes to percentile. इन्होंने आईएस का मुंबई में डाल रखा है, बांद्रा, मतलब I think जहां एमईटी मुंबई है वहीं पे College है पीजीडीएम के लिए। तो ये कॉलेजेस एमएमएस के लिए तो top colleges में आते हैं, बट पीजीडीएम के लिए they have recently started their PGDM program, MET, you know SIES. तो इवन एसआईएस भी आप टारगेट कर सकते हैं।
एमईटी भी टारगेट कर सकते हैं। एवरेज पैकेज साढ़े छह सात लाख का है, पर ये कॉलेजेस भी ऐसे हैं कि 50-60 %ile पे भी ले सकते हैं अगर आपका profile अच्छा है, तो कोई कट ऑफ नहीं है। मुझे लगता है अगर आप आईएएस देख रहे हैं तो उससे बेटर आप एसआईएस एमईटी टारगेट कर सकते हैं। अगर आपको उन्हीं स्पेसिफिक कॉलेजेस में जाना है, कट ऑफ नहीं है। Then KIT school of management का किसी भी परसेंटाइल पर हो जाएगा, बट आप ज्यादा बी स्कूल देखो तो ज्यादा बेटर है। देन क्राइस्ट यूनिवर्सिटी के दो कैंपसेस हैं, दोनों आप टारगेट कर सकते हैं। आपका कम परसेंटाइल है, यहाँ पे भी परसेंटाइल में ऐसा नहीं है कि उनको एकदम 10 %ile पे भी, बट 50-60 %ile पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। देन जाइम का इन्होंने चेन्नई लिख रखा है, बट जाइम का you know आप इवन बैंगलोर वाले कैंपस के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं विद 80, 85 और अंडर 80 %ile ऑल्सो। अगेन पूरा profile बेस्ड सिलेक्शन है, बाकी चेन्नई और कोची तो है। अब ये उन्होंने मेरी टीम में 60 टू 70, बट मैं वो ऐसा बाइफर्केशन 60 टू 70 नहीं कर रही हूँ, मैं अंडर 80 %ile colleges की बात कर रही हूँ, जो कुछ कॉलेजेस नहीं है वो भी बात मैं करूंगी। तो ये अगेन क्राइस्ट यूनिवर्सिटी है। D Y Patil school of management, I think अभी मैंने सुना है कि इनके पीजीडीएम के admission, ये मुंबई का है, सॉरी <clears throat> मुझे नहीं लगता इसको कंसिडर करना चाहिए। देन आईएमएस गाजियाबाद रख सकते हैं, बट 40 %ile, 30 %ile, 20 %ile हो जाता है। जिम्स ये आप 60 पे भी 70 पे भी टारगेट कर सकते हैं, आप ये भी देख सकते हैं। एनएसबी बैंगलोर किसी भी परसेंटाइल पे हो जाता है, बट मुझे लगता है कि आपको दूसरे कॉलेजेस देखने चाहिए। आईएसएमई बैंगलोर दूसरे कॉलेजेस देखने चाहिए। आईबीए देख सकते हैं, राइट, अगेन 50 60 किसी पे भी अप्लाई कर सकते हैं, देन उसके हिसाब से आपको कॉलेजेस देखने चाहिए, राइट। मैं फिर बता रही हूँ, यहाँ पे जैसे उन्होंने sixty two, sorry, sixty to seventy में you know ISME रखा या आईबीए रखा, you know, पर आप इवन चाहो तो आप अलायंस भी टारगेट कर सकते हो, आप आरसीएम भी रख सकते हो, आप आईएसबीआर भी रख सकते हो, परसेंटाइल वाइज बाइफर्केशन नहीं है, आप आईएबीज भी रख सकते हो, राइट। तो ये सारे कॉलेजेस हैं सेम परसेंटाइल पे, आप सबके एवरेज पैकेजेस अगर आप ऑल इन ऑल देखोगे तो percent you know packages same है और कट ऑफ नहीं है। तो this is also something what I want to tell. Then यहाँ पे जयपुर का है, अगर आप एग्रीकल्चर देख रहे हो तो फिर आप देख सकते हो, अदरवाइज बाकी इन जनरल वालों के लिए नहीं है। एशिया पैसिफिक दिल्ली में है, राइट, कोई भी परसेंटाइल पे हो जाता है, बट अगर आप एशिया पैसिफिक की बात करें तो फिर अगर हम बात करें तो आप you know sorry Asia Pacific की अगर हम बात करें तो देन उसके बाद आप you know first time में भी देख सकते हो, एनडीआईएम भी लेता है, आईएलएम भी लेता है, आईएमएम भी लेता है, राइट, जयपुरिया भी लेता है, जिम्स रोहिणी भी लेता है, जेके भी लेता है, आईबीआई भी लेता है, बहुत सारे कॉलेजेस लेते हैं, बट कट ऑफ नहीं है। अगेन इंटरव्यू कम्युनिकेशन बेसिस पे सिलेक्शन क्राइटेरिया है, कुछ कॉलेजेस में रिजेक्शन है, कुछ कॉलेजेस में तो रिजेक्शन भी नहीं है। Then Indian school of mines IIT Dhanbad, यहाँ पे आई थिंक आप एक बार चेक कर लेना ये सीमैट एक्सेप्ट कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। This is something what you need to reverify. Acharya Bangalore, again Bangalore में सारे कॉलेजेस कोई कट ऑफ नहीं है। प्रेस्टीज इंदौर जिसके लिए बहुत सारा बच्चा जाता है, और इवन आईएमएस डीएवीवी भी जो है इंदौर का एक्सेप्ट करता है, राइट, एंड गवर्नमेंट College है तो बहुत सारा बच्चा सीमैट देता है एमपी में कहीं ना कहीं आईएमएस डीएवीवी के लिए। Then I mean I think प्रेस्टीज इंदौर भी आप टारगेट कर सकते हैं। अब इन्होंने थैंक्स तो कर दिया और मुझे लगता है कुछ और कॉलेजेस है जो यहाँ पे कहीं ना कहीं मिसिंग है, तो वो कॉलेजेस मैं ऐड कर देती हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको इन जनरल बताया था कि दिल्ली में first time India I M, I L M, right, and Jaipur या जिम्स, राइट, ये सारे ही कॉलेजेस एक्सेप्ट कर रहे हैं, कोई कट ऑफ नहीं है। अगर आप पुणे में देखेंगे तो Lexicon, Kirloskar, P I B M, Balaji, right, Indus, ठीक है, देन I S B N M, कोई कट ऑफ नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट। देन अगर हम you know बैंगलोर में बात करें तो आचार्य, रमैया, ठीक है, देन रमैया के बाद you know I A B S या फिर अलायंस या फिर I S B R या फिर I S M E या फिर क्राइस्ट या सी एम एस जैन या फिर ये सारे कॉलेजेस एक्सेप्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए 50-60 %ile है, बाकियों के लिए कट ऑफ नहीं है, ओवरऑल प्रोफाइल बेस पे सिलेक्शन है, राइट। <clears throat> अगर आप जयपुर में देख रहे हैं तो जयपुर या जयपुर आप देख सकते हैं, जयपुर या इंदौर देख सकते हैं, जिम्स जयपुर देख सकते हैं, राइट। ये सारे कॉलेजेस आप टारगेट कर सकते हैं अगर आप कहीं ना कहीं उस लोकेशन पे देख रहे हैं तो। ऑल इन ऑल आपको अंडर 80 %ile सारे ही कॉलेजेस जो नाइन, इवन जो मैंने 80 टू 90 %ile में भी डाल रखे हैं वो भी आप ट्राई कर सकते हैं, अनलेस एंड अनटिल आपकी कम्युनिकेशन, अकेडमिक्स काफ़ी अच्छे हैं। यूबीएस है, आईटीएम है, ये सारे कॉलेजेस आप अप्लाई कर सकते हैं, अकेडमिक्स और है। बाकी कई सारे कॉलेजेस ऐसे भी हैं, they are closing their admissions, right, and yes it is true, जिनकी सीट्स बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ी सी ब्रांड वैल्यू अच्छी है, तो हो सकता है अगर आप रिजल्ट्स के बाद उनको देखो तो पॉसिबिलिटीज कम भी हो जाएगी। और ऐसा नहीं है वो टीयर वन के भी कॉलेजेस है, पर या this is something what I see on every year basis. तो आपको कहीं ना कहीं अगर आप अंडर 90 %ile लाने वाले हो, कीप अ बैकअप ऑप्शन, 95 की कोशिश करो एंड देन डिसाइड करो। किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर मेरी कोई भी हेल्प लग रही है, नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म दिया जिसको फिल करके आप डिटेल्स ले सकते हैं। This is me Arshi Khan signing off, मिलते एक और एपिसोड के साथ।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.